So first of all welcome to our channel Muskan. एक रूमर्स फैल रहे हैं, हालांकि कंफर्मेशन भी है हमें कि आप bigg boss में जा रहे हो, बट हम आपसे जानना चाहेंगे आप कितने एक्साइटेड हो और ये planning कब स्टार्ट हुई कि आप bigg boss के घर में इस बार एंटर करने वाले हो सीजन अठारह में।
uh, सबसे पहले तो मैं बहुत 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 एक्साइटेड हूँ और planning uh, तो काफ़ी टाइम से चल रही थी कि आए आए पिछली बार भी बात हुई थी बट नहीं हो पाया, बट इस बार हमने सोचा कि चले ही जाते हैं and of course Salman sir हैं तो yeah. उनसे मिलने की एक्साइटमेंट बहुत है। <laughs>
जैसे कि पिछले बार आपने बात किया तो कहीं ना कहीं ये भी रूमर्स था कि सलमान सर होस्ट नहीं करने वाले हैं bigg boss, कहीं इसकी वजह से तो ये नहीं था कि नहीं नहीं जाना है अब हमें। <laughs>
uh, ये भी हो सकता है क्योंकि uh, मैं सलमान सर की बहुत बड़ी फ़ैन हूँ और मैं सच्ची में उनसे मिलना चाहती हूँ और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ।
वाह मुस्कान, जैसे कि bigg boss इतना कंट्रोवर्शियल शो है, वहाँ पर मेंटली फिजिकली हर तरीके से हमें प्रिपेयर होना पड़ता है, you know, तो क्या आप प्रिपेयर हैं? तैयारी है आपकी पूरी तरीके से? किस तरीके से रहने वाली हैं आप उस घर में, क्या कुछ करने वाली हैं?
एक्चुअली uh, मेरे लिए बहुत ही नया एक्सपीरियंस है uh, क्योंकि पहली बार कोई रियलिटी शो कर रही हूँ और शुरुआत ही bigg boss के साथ हो रही है, तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ और तैयारी भी चल रही है साथ साथ। uh, मैं मतलब काफ़ी लोग मुझे घर में ही बहुत सजेशंस दे रहे हैं कि तू ऐसे रहना, ऐसे करना, वो करना, वो करना, बट I think मैं जितना नेचुरल रह सकती हूँ वो कोशिश करूँगी और चाहूँगी कि लोग मुझे पसंद करें।
bigg boss के इस बार सीज़न में बहुत ऐसे बड़े-बड़े नाम भी आ रहे हैं, काफ़ी अडल हैं, काफ़ी बड़े हैं, आपसे होने वाले हैं, कहीं ना कहीं आपको इनमेच्योरिटी का टैग भी लगेगा ही लगेगा मुस्कान, मैं पहले से बता रही हूँ, सॉरी फॉर that. But इसके बावजूद कहीं ना कहीं हमने पिछली बार सुम्बुल को देखा था, कहीं ना कहीं वो वीक हो गई थी, बट मैंने जहाँ तक आपको देखा है, आपके शो से देखा है, आप बहुत ही स्ट्रांग हो और मुझे लगता है कि अगर आप bigg boss में अपने रियल फेस के साथ रहते हो, फेस के साथ, तो कहीं ना कहीं आप ट्रॉफी तक भी लेफ्ट लेफ्ट कर सकते हो।
Oh, I wish.
या <laughs> तो ये भी जानना चाहेंगे कि पैकिंग हो चुकी है ऑब्वियसली, अब बहुत नज़दीक आ चुका है।
Actually packing ऐसी चीज़ है जो लास्ट मोमेंट तक चलती रहती है, तो अभी थोड़ा बहुत मैं कह सकती हूँ थोड़ा बहुत पैकिंग हो गया है, बाकी इन प्रोसेस है।
आपके क्लोज फ्रेंड भी रियलिटी शो कर चुके हैं, सो उनके उनके साथ में कोई टिप्स उनके जरिए आप तक पहुंचा है कि यस?
नहीं, अभी तक वैसे मैंने खुद ने तो अभी तक किसी को नहीं बताया है और आ, हाँ मतलब इस बारे में किसी से बात नहीं हुई है, घर वालों को ही ज़्यादा पता है और मेरे फ्रेंड सर्कल में भी ऐसा कोई है नहीं जिसने bigg boss किया हो।
सुंबुल अच्छी दोस्त है, लेकिन उससे भी उतनी बात होती नहीं है मेरी, तो उससे भी अ, मैंने बताया नहीं अभी तक।
वाओ! सो मैं ये जानना चाहूँगी पेरेंट्स का क्या रिएक्शन था, क्योंकि पेरेंट्स तो ऑब्वियस है कि इन सब चीज़ों से जानकारी है उनके पास, सो उन्होंने आपको क्या बोला?
हाँ जी। वो बहुत, वो एक्चुअली मुझसे ज़्यादा एक्साइटेड हैं अ, मुझे वहाँ देखने के लिए, क्योंकि मैं कभी भी अपनी फैमिली से अलग नहीं रही हूँ, तो उनको ये एक्साइटमेंट है देखने की कि मैं वहाँ पे कैसे रहती हूँ, क्या करती हूँ, you know कैसे सब हैंडल करती हूँ। तो वो लोग बहुत एक्साइटेड हैं, बहुत खुश हैं एक्चुअली।
वाओ! खाने बनाने आते हैं मुस्कान? <laughs> क्योंकि वहाँ बहुत एक एक चीज़ों के लिए बहुत फाइट करना पड़ता है।
मैं चाय मैं चाय बना लेती हूँ और थोड़ा बहुत, ऐसा नहीं कि मैं बहुत अच्छा खाना बनाती हूँ, बट थोड़ा बहुत बेसिक चीज़ें जो है वो मुझे आती हैं।
वाओ! अ, मैं मेरा सवाल ये रहेगा, आप थोड़ा सीरियस वाले सवाल करने जा रही हूँ, क्योंकि ये रहेगा कि जैसे कि फाइट होते हैं उस घर में, आप इससे पहले कोई शो देख चुके हैं bigg boss के रिलेटेड?
मैंने कुछ कुछ एपिसोड्स कहीं कहीं के ऐसे देखे हैं।
तो आप मतलब डर तो होगा ऑब्वियस है कि वहाँ के लोग कैसे रहेंगे,
अ, डर तो नहीं है बट हाँ हाँ अ, मैं बस ये कहूँगी कि अ, मेरे लिए नया है ऑफ कोर्स, क्योंकि you know ऐसे लड़ाई झगड़े भी मैंने कभी इतने देखे नहीं है जैसे bigg boss के घर में होते हैं चीज़ों को लेके।
भले इस इंडस्ट्री से बिलोंग करते हो या।
तो मैं एक्साइटेड हूँ क्योंकि you know कुछ नया एक्सपीरियंस करने को मिलेगा और अ, देखते हैं झगड़े कैसे होते हैं, कैसे हैंडल करते हैं, किन किन के बीच में होते हैं।
वाओ! अ, इससे पहले मैं आपके शो के रिलेटेड भी थोड़ा सा बात करना चाहूँगी, क्योंकि इस समय हमने हाल ही में मदालसा का इंटरव्यू किया, वहाँ वो भी शो से क्विट हो चुकी हैं, निकल चुकी हैं, बट हर कोई अनुपमा से इस तरह निकल रहा है, बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंगली ऑडियंस को लग रहा है। बट अब मैं आपसे जबकि फर्स्ट टाइम मिल रही हूँ, तो मैं जानना चाहती हूँ कि जब आपने इस शो को छोड़ा था, किस वजह से छोड़ा था, कुछ ब्रीफ करना चाहेंगे आप?
हाँ, मैं अ, जैसा कि अ, हमारा शो लीप ले रहा था, तो लीप के बाद जो पाखी का कैरेक्टर है उसमें एक you know उसका एक बेबी दिखाने वाले थे और मैं उस चीज़ से कंफर्टेबल नहीं थी, तो इसलिए मैंने शो को छोड़ा।
वाह! इससे पहले भी रियलिटी शो के ऑफर तो आई मीन शोज के ऑफर तो आ चुके होंगे, बट आपने bigg boss के लिए <laughs> कि क्या कुछ?
जी। हाँ, क्योंकि सी टीवी शो बहुत कर लिए, थोड़ी मूवीज़ की है, एड्स की है, लेकिन रियलिटी शो आज तक नहीं किया था, तो हमने सोचा कि इस बार ये करके देखते हैं।
वाह! तो सब मैं ये जानना चाहूँ, फर्स्ट टाइम जब सलमान सर से आप मिलोगे तो क्या कहोगे आप?
मैं यही कि वो बहुत अच्छे इंसान हैं। मैं कहूँगी कि you know आप बहुत सारे लोगों के लिए इंस्पिरेशन हैं और we love him actually, हम सब उनसे बहुत प्यार करते
कोई ऐसी चीज़ लेके जाने वाली है मुस्कान? हर कोई जब जाता है अपनी बहुत प्यारी चीज़ bigg boss हाउस में लेके जाता है, इवन कि ताकि मैं उसमें टिकी रहूँ और मुझे जब याद आए तो मैं उसे देख के देखती रहूँ। आपकी कोई ऐसी चीज़ें हैं जो आप लेने जा, लेके जाने वाली हैं?
हैं। मैं बस क्योंकि हम घर में रहेंगे और मैं अपनी फैमिली को देख नहीं पाऊँगी, उनसे मिल नहीं पाऊँगी, तो maybe a family photo.
वाह, फैमिली फोटो। सो lastly ये जानना चाहूँगी, ऑडियंस को क्या कुछ कहने वाले हो आप जब bigg boss के अंदर जा रहे हो? बहुत सारे सपोर्ट और प्यार की ज़रूरत होती है।
हाँ, मैं बस यही कहना चाहूँगी कि अभी तक जितना भी आपने मुझे सपोर्ट और प्यार दिया है उसके लिए thank you, और आगे भी प्लीज़ मुझे सपोर्ट करते रहिए। और bigg boss ऐसी जगह है जहाँ पे मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत बहुत पड़ेगी, आपके प्यार की ज़रूरत बहुत पड़ेगी, तो प्लीज़ मेरे लिए वोट कीजिएगा।
Thank you.
Thank you.